सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों के लिए आज का जो विषय है वो बहुत ही खास होने वाला है। आप लोगों के लिए आज यहाँ पर मैं बताऊंगी कि आपको स्टोन कौन से पहनने चाहिए, यानी कि रत्न कौन से पहनने चाहिए आपकी राशि के मुताबिक। आप लोगों के लिए कौन सा रत्न सबसे अच्छा आपको प्रभाव देगा। देखिए, रत्नों को लेकर बहुत सारे लोगों के मन में दुविधा रहती है, कन्फ्यूजन रहती है कि कौन सा रत्न उनको सूट करेगा, क्योंकि रत्न बहुत महंगे आते हैं और हर किसी के पास उनकी कीमत को चुकाने के लिए उतने पर्याप्त साधन नहीं होते। तो इसलिए रत्न किस प्रकार से आप पहन सकते हैं ताकि आपको कम कीमत में अच्छे से अच्छा प्रभाव मिल सके। देखिए, वृषभ राशि के लिए जो उनका राशि स्वामी है वो है शुक्र ग्रह। शुक्र सभी तरह की भोग विलासता का कारक माना जाता है। शुक्र हमें वो चीज़ें देता है जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते। तो ऐसे में अगर हम शुक्र को स्ट्रॉन्ग कर लें, शुक्र को मजबूत कर लें, क्योंकि शुक्र आपका राशि स्वामी है, तो ऐसे में आप लोगों को बहुत ही अच्छे प्रभाव मिल सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में शुक्र कमज़ोर स्थिति में है और उसका राशि स्वामी है, तो ऐसे में वो उतना अच्छा प्रभाव नहीं दे पाएगा। आप जितनी भी कोशिश कर लें, आप लोगों को शुक्र के उचित प्रभाव नहीं मिल सकते। तो ऐसे में आप लोगों को उसका रत्न धारण करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। शुक्र का रत्न हीरा माना जाता है और हीरा पहनना हर किसी के बस में नहीं, क्योंकि हीरा आप लोग पहनेंगे, आप लोगों को सॉलिटेयर पहनना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने उचित प्रभाव लेने हैं तो हीरे की कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। सॉलिटेयर अगर आप पहनते हैं तो उसकी कीमत तो काफ़ी ज़्यादा होती है। देखिए, जो लोग पहन सकते हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है, वो हीरे को पहनकर अपने ग्रह को और भी मजबूत कर सकते हैं, शुक्र को और भी मजबूत कर सकते हैं। परंतु जो लोग इसे नहीं पहन सकते वो लोग शुक्र के उपरत्न को धारण कर सकते हैं। शुक्र के जो उपरत्न है, ओपल इसमें सबसे अच्छा माना जाता है। ओपल अगर आप पहनते हैं तो शुक्र के अच्छे प्रभाव आप उसी प्रकार से पा सकते हैं जिस प्रकार से आप डायमंड पहनकर पा सकते हैं। इसके अलावा firoza भी पहना जाता है। firoza जो रत्न है उसे पहनने से रिश्तों में मजबूती आती है, प्यार का संचार होता है, भविष्य में आने वाले संकटों से भी बचने के लिए ये धारण किया जाता है। और ओपल रत्न को भी शुक्र का ही उपरत्न माना जाता है। इसे धारण करने से मानसिक तनाव, उदासीनता, आलस्य और इसके साथ साथ अगर आपके शरीर में रेड ब्लड सेल्स की कमी है, जिसे आरबीसी बोला जाता है, तो भी ओपल रत्न धारण कराया जाता है। इसको धारण करने से रक्त विकार संबंधी जो भी दिक्कतें हैं वो सब दूर होती हैं। इसी प्रकार से firoza पहनने से भी बहुत सारी बीमारियों का इलाज हो सकता है। ये रत्न कई तरह के रोगों को काटने का काम करता है। दिल से जुड़ी हुई बीमारियों को ठीक करने के लिए भी firoza पहनाया जाता है। इसके अलावा आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए और गुर्दे संबंधी अगर समस्याएं हैं, अगर रोग हैं, तो उसके लिए भी firoza रत्न धारण करना चाहिए। एक और सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं बताने वाली हूँ, जो लोग प्रेम संबंधों को सही करना चाहते हैं, जिनके प्रेम संबंध कभी भी सही नहीं चलते, उन लोगों को firoza रतन ज़रूर पहनना चाहिए। फिरोज़ी रंग का ये रतन गहरा नीला, आसमानी और कई बार हरे रंग में भी आता है। ये रतन जो है प्रेम संबंधों के संबंध में ही सबसे ज़्यादा जाना जाता है। इसको पहनने से प्रेम संबंध बहुत अच्छे होते हैं। इसके अलावा इसे रोगों को काटने वाला स्टोन तो कहा ही जाता है। प्रेम संबंधों को सुधारने के लिए प्रेमी प्रेमिका के बीच परेशानी चल रही हो, पति पत्नी में अनबन हो, तो firoza रतन के प्रयोग में दो अंगूठियां बनवाएं, शुभ मुहूर्त में एक दूसरे को पहनाएं। ये रतन धीरे धीरे रिश्तों में सुधार करता है। ज़रूरी नहीं है कि कोई भी रतन राशि के अनुसार पहनाया जाए, ज़रूरी नहीं है कि ये आपके लगन के अनुसार पहनाया जाए। कई बार रत्नों को आपकी परेशानी को देखकर भी पहनाया जाता है। तो इसका सबसे बड़ा तरीका यही होता है कि आप लोगों के जीवन में किस प्रकार की परेशानी चल रही है, इसे देखकर रत्न पहनाया जाए तो उसका जो प्रभाव है वो कई गुना ज़्यादा अच्छा होता है। अगर किसी व्यक्ति को, आपके घर में अगर किसी व्यक्ति को रक्तचाप से संबंधित किसी प्रकार की कोई दिक्कत रहती हो, ब्लड प्रेशर बहुत कम या ज़्यादा होता हो, तो ऐसे में आप लोगों को आ, क्या करना चाहिए, firoza रत्न धारण करना चाहिए। ऐसा करने से आप लोगों के इलाज में सफलता मिलेगी। ये ज़रूरी नहीं कि firoza रत्न धारण करने से एकदम से ब्लड प्रेशर नॉर्मल आ जाएगा, परंतु जो दवाइयाँ आप ले रहे हैं उसका प्रभाव आप पर बहुत अच्छे से होने लगेगा। हो सकता है कि आपको दवाई लेनी ही ना पड़े, तो ऐसी भी चीज़ों में firoza रतन जो है वो आपकी हेल्प करता है और इसके साथ साथ ये हेल्प करता है बुरी नज़र से बचाने के लिए। firoza रतन अगर आप पहनते हैं तो बुरी आत्माएं, बुरी ऊर्जा, बुरी चीज़ें जो हैं वो आपके आसपास भटक नहीं सकती। भूत प्रेत जैसी शक्तियों से आप बचे रहते हैं। तो उन लोगों को firoza रतन ज़रूर पहनना चाहिए जिनको किसी बात का डर लगता है, भय रहता है। ऐसे में आप लोगों के ये दोष जो हैं वो शांत हो जाते हैं। firoza रतन मार्केट में आप लोगों को बहुत आराम से मिल जाता है। पंचधातु या चांदी में भी इसे बनवाया जा सकता है। इसका ब्रेसलेट या लॉकेट बनवाकर आप पहन सकते हैं। अगर आपकी कुंडली में राहु या केतु के दोष हों तब भी आप firoza रतन पहन सकते हैं। उनको शांत करने के लिए भी इसे पहना जाता है। परंतु मैं एक बात ज़रूर कहूँगी कि आप किसी योग्य ज्योतिष की सलाह ज़रूर ले लें। इसको पहनने से पहले आप लोगों को उनसे पूछना ज़रूरी है कि आपकी कुंडली के अनुसार आपको कौन सा रत्न पहनना चाहिए। ये ज़रूरी होता है। देखिए, डॉक्टर को दिखाए बिना कभी कोई दवा नहीं लेनी चाहिए, इस बात को भी मैं ज़रूर कहूँगी। अगर आप इस प्रकार से ही रत्नों के बारे में और जानना चाहते हैं, उनका डिटेल में आप जानना चाहते हैं कि रत्न आप लोगों के लिए किस प्रकार से लाभकारी है, रत्न आप लोगों के लिए क्यों पहनने चाहिए, आपकी राशि के अनुसार कौन सा रत्न आपको पहनना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप डिटेल चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करें। जितने ज़्यादा कमेंट्स होंगे उतनी ही वीडियोज़ आपको ज़्यादा मिलेंगी। आप लोगों को इससे रिलेटेड बहुत सारी जानकारी मिलेगी कि आपको कौन सा रत्न किस प्रकार से पहनना चाहिए। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर दें ताकि बाकी लोग भी रत्नों के बारे में थोड़ी जानकारी ले सकें। आप लोगों का वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।